तो यार आप सबको पता ही होगा, मैंने अपना एक गेमिंग स्टोर खोला है GAMESOUK.IN के नाम से, जो कि है गुड़गांव में Aapka Bazar second floor shop number 202। हमारी अपनी Website भी है W W W dot GAMESOUK.IN, जहाँ पर हम प्री बिल्ड पीसीज बेचते हैं। इसके अलावा पीसी पार्ट्स, तो पीसी पार्ट्स के लिए काफ़ी कॉल्स आ रही है। पहले तो मैं आपको बोल दूं कि कोई भी पीसी पार्ट्स में अभी हम डील नहीं कर रहे, क्योंकि भाई पीछे से स्टॉक बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है। तो जिसको पीसी बिल्ड करवाना हो ना, वो कॉन्टैक्ट कर सकता है। सबसे पहले Website पे जाके देख लो कि आ, कौन सा पीसी आपको लेना है। अगर वहाँ पर आपको नहीं मिलता तो एक कस्टम पीसी बिल्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ पे अपना कोटेशन डालो, हम आपको 24 घंटे के अंदर अंदर कॉल बैक कर लेंगे। क्योंकि यार जो दो नंबर दिए थे ना, उस पर हज़ारों कॉल्स आ रही है दिन की, और जो वो सारी कॉल्स अटेंड करना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। पर सबसे पहले हमारे ये भाई है, क्या नाम है भाई आपका?
चक्षु नाम है भाई, चक्षु।
तो ये भाई चक्षु गुड़गांव से ही है ये। तो सबसे पहले कस्टमर है हमारे, नहीं सबसे पहले कस्टमर नहीं है, बट फर्स्ट कस्टमर है जिनके लिए हमने प्री बिल्ड पीसी बिल्ड करा है। क्योंकि पहले जो तीन पीसी हमने सेल करे हैं ना, वो सेकंड हैंड आए हुए थे, बट ये फर्स्ट पीसी है इनका। और अपना कितने दो दिन हुए स्टोर की ओपनिंग में, और भाई पहले दिन ही आ गए थे हमसे लेने के लिए। तो आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि क्या क्या कंपोनेंट्स इस पीसी में यूज़ करें, प्लस भाई का एक चैनल भी शुरू करने वाले हैं। भाई किस नाम से है?
CS gaming के नाम से है।
तो इसका मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप सब्सक्राइब कर सकते हो, वहाँ पे गेमिंग कंटेंट मिलेगा। भाई ने पीसी लिया, मैंने कहा थोड़ा सपोर्ट कर दिया जाए भाई को। तो कंपोनेंट्स की बात करते हैं, भाई ने क्या क्या यूज़ करा है, और उसके बाद फिर हम आपको पूरा प्रोसेस दिखाएंगे कि किस तरह से हम यहाँ पर डील करते हैं और किस तरह से आपको घर बैठे बैठे इंडिया में कहीं पर भी अगर पीसी मंगवाना है तो हम वो भी शिप कर देंगे विद प्रॉपर पैकिंग, ताकि ट्रांजिट के दौरान कोई भी पीसी में जो है डैमेज ना हो। तो भाई सबसे पहले तो प्रोसेसर की बात करें। अब क्योंकि भाई को एक यूट्यूबर बनना है, अभी स्टार्ट कर रहे हैं चैनल, तो हमें एक ऐसा प्रोसेसर देना था जिसमें गेमिंग भी हो जाए, अच्छे से वीडियो एडिटिंग भी हो जाए, स्ट्रीमिंग भी हो जाए, और साथ ही साथ रिकॉर्डिंग के टाइम पर भी लैग ना आए। तो आप सबको पता ही है जो बजट रेंज में है वो अपना Ryzen 5 3600 है। तो आपको पता ही होगा ये है छः कोर बारह थ्रेड का प्रोसेसर। ज़्यादा थ्रेड्स होने की वजह से आपको पता ही है मल्टी का जो मल्टीटास्किंग वाले काम होते हैं काफ़ी अच्छे से हो जाते हैं। इसके अलावा भाई मदरबोर्ड में ये हमने यूज़ करा है MSI का B four fifty gaming pro carbon max WiFi. तो भाई को वाईफाई वाला मदरबोर्ड चाहिए था। वैसे तो हम टोमाहॉक मैक्स में भी वाईफाई कार्ड लगा सकते थे, बट हमारे पास एक ये स्टॉक में पड़ा था पीस, तो भाई ने कहा यही पसंद आ रहा है, तो मैंने कहा चलो ठीक है यही डन कर देते हैं। प्राइजेस जो है जो वो भाई हर रोज़ ऊपर नीचे हो रहे हैं, इसलिए मैं आपको बता नहीं रहा हूँ वीडियो में, क्योंकि आज भाई को हमने कुछ और रेट दिया है। हो सकता है आप ये वीडियो अगले हफ्ते देखो तो कुछ और ही रेट हो जाए, तो मैं नहीं चाहता वो गड़बड़ हो। उससे अच्छा आप Website चेक करते रहो तो दिक्कत नहीं होगी। बाकी रैम की बात करें तो हमने यहाँ पर तीन हज़ार मेगाहर्ट्ज़ की आठ आठ जी बी की दो स्टिक यूज़ करी है। सिक्सटीन जी बी काफ़ी है अभी तक की जितनी गेम्स है उसको चलाने के लिए। यह है जी स्किल की रिप्जो, तो सही है। इसके भी प्राइजेस आप Website पे चेकआउट कर सकते हो। मैंने जैसे कि बताया पार्ट्स में डील नहीं कर रहे हैं, तो अगर आपको खाली रैम चाहिए, एसएसडी चाहिए, वो हम अभी नहीं देंगे, लेकिन जब हमारे पास सितंबर अक्टूबर में स्टॉक आने लग जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, तब हम पार्ट्स में भी डील करेंगे, बट अभी के लिए सिर्फ पीसी बिल्ट है, ठीक है। इसके अलावा स्टोरेज की बात करें तो भाई एक तो एसएसडी मैं बिल्कुल रिकमेंड करता हूँ हर किसी को कि इतना महंगा पीसी बिल्ड करवा रहे हो तो एसएसडी ज़रूर लेना। तो फोर एटी जी बी की भाई ने सेटा वाली क्रूशियल की एसएसडी लगवाई है। इसके अलावा स्टोरेज के लिए अपना जो फुटेज होती है हमारी यूट्यूबर्स की बहुत होती है, आपको पता ही होगा, उसके लिए हमने डब्ल्यू डी की ये blue one T B हार्ड डिस्क का यूज़ करा है सेटा वाली। तो इसमें भाई अपना पूरा स्टोरेज वगैरह कर ले करेंगे। बाकी पावर सप्लाई की बात करें तो हमने यूज़ करा है एनटेक का V P five fifty watt का पावर सप्लाई। अब भाई मेन कंपोनेंट में आते हैं ग्राफिक कार्ड, चलो वो मैं बाद में बताऊंगा, उससे पहले भाई कैबिनेट की बात करते हैं। आपको दिख ही रहा हो कितना सही लग रहा है कैबिनेट, और इसके जो है वो कलर्स भी चेंज होते रहते हैं। अभी देखो जैसे ये पर्पल है, अभी ये चेंज कर देंगे, तो मतलब आपको जो भी कलर चाहिए वो अपने आप मतलब अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हो। मुझे ज़्यादातर वही पसंद है जो मैंने लगा रखा था, ये वाला कलर। तो मॉडल की बात करूँ तो ये है भाई एंटी स्पोर्ट्स का five one one M T cabinet. मेरे हिसाब से इस रेंज में यार काफ़ी अच्छा कैबिनेट है। आगे मैश डिजाइन मिलता है, तीन आर जी बी फैन फ्रंट में मिलते हैं, और इसी के साथ साथ पीछे भी एक आर जी बी फैन मिलता है। ज़्यादातर कैबिनेट्स में पीछे कभी भी नहीं मिलता आर जी बी फैन, फ्रंट में ही तीन मिलते हैं। लेकिन इसकी मुझे अच्छी बात यही लगी, एक तो मैश डिजाइन है, ऊपर से चार आरजीबी फैंस है। अब फाइनली भाई बात करते हैं अपने मेन कंपोनेंट की, जो मैंने यहाँ पर नहीं रख रखा है, वो है ग्राफिक कार्ड। तो ग्राफिक्स कार्ड में हम यूज कर रहे हैं इनो थ्री डी का ट्वेंटी सिक्सटी सुपर। तो अभी के हिसाब से लगभग सारी गेम्स टेन एटी पी में मैक्सिमम सेटिंग्स में आपको अच्छे खासे फ्रेम रेट्स पे गेम्स चला देगा। बेंचमार्किंग अभी हम नहीं कर रहे हैं। आप GAMESOUK.IN का जो यूट्यूब चैनल है और Instagram पेज है उसको ज़रूर फॉलो कर लो और सब्सक्राइब कर लो। वहाँ पर प्रॉपर वीडियोज़ आए करेगी पीसी बिल्ड्स की एक एक प्राइस के साथ, क्योंकि अभी स्टॉक आपको पता ही है ऊट पटांग सा आ रहा है, तो हर रेट हर रोज़ रेट ऊपर नीचे होते जा रहे हैं, इसलिए हम प्राइस अभी बोल नहीं रहे हैं। उससे अच्छा बेटर है कि आप Website से ही मतलब एक बार पता कर लो प्राइस इसका। तो भाई का पीसी जो है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, बस ग्राफिक कार्ड इसमें लगाना है। इसके बाद भाई की कुछ डिमांड है कि गेम्स भी इंस्टॉल कर दो, तो भाई को जी टी ए फाइव वगैरह और जो बाकी फ्री गेम्स है वो तो हम कर ही देंगे। तो बेसिकली यहाँ पर ये पीसी बिल्ड नहीं होता, अंदर ऑफिस है, मैं दिखाता हूँ आपको। वहाँ पर रवि भाई अपना पीसी बिल्ड करते हैं जो हो ही चुका है ऑलमोस्ट। उसके बाद अगर कोई शिप करना होता है पूरे इंडिया में कहीं पर, हम वो भी कर देते हैं। उसके लिए हम प्रॉपर पैकिंग करते हैं, पहले इसको इसके कैबिनेट के बॉक्स में डालते हैं, ऊपर से बबल रैप मारते हैं पाँच छः लेयर, उसके बाद अच्छे से आपको भेजेंगे ताकि रास्ते में कुछ भी जो है डैमेज ना हो आपको पीसी को। उसी के साथ साथ भाई इंश्योरेंस भी देते हैं हम रास्ते में पीसी का। अगर मान लो आपके घर पे कोई पीसी आता है और वो डैमेज कंडीशन में निकलता है, कुछ भी होता है, तो भाई उसमें आपको चिंता करने की बात नहीं है, वो सारा इंश्योरेंस से कवर्ड होगा, वो हम देख लेंगे, आपको रिफंड मिल जाएगा या फिर दूसरा पीसी हम आपको डिलीवर कर देंगे। बट इसमें एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इंश्योरेंस क्लेम करने के लिए हमें कुछ प्रूफ दिखाना पड़ता है, तो आपके पास जब भी कोई भी आप पीसी बिल्ड ऑर्डर करो तो घर पे यार अनबॉक्सिंग करते टाइम एक वीडियो शूट शूट जरूर कर लेना कि पता चल जाए कि यार वीडियो के मैं वीडियो में दिख जाएगा कि हाँ ओपनिंग करते वक्त ये ग्लास टूट गया या कुछ भी टूटा है, तो सब वीडियो में पता चल जाएगा, तो हमें इंश्योरेंस क्लेम क्लेम करने में आसानी होगी। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, प्लीज़ कर देना। बाकी जो लोग Website से ऑर्डर करने वाले हैं ना भाई, Website पे एक ट्रांजेक्शन चार्जेस लगते हैं थोड़े से, क्योंकि वो हम भी नहीं लेते हैं। मान लो जो भी पेमेंट गेटवे गेटवे है ना, जैसे कि रेजर पे है, तो वो कुछ ना कुछ परसेंटेज ना हमारे अमाउंट पे एक्स्ट्रा लेती है ट्रांजेक्शन करने के। तो अगर आप उस फीस को नहीं देना चाहते तो या तो आप स्टोर पर आ जाओ सीधा लेने के लिए, या आप ऑर्डर कर रहे हो ना तो आप वहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बैंक ट्रांसफ़र का, तो आप वहाँ पे वो बैंक ट्रांसफ़र वाला ऑप्शन चूज़ करके हमारे डायरेक्टली बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर दो, आपका ऑर्डर वेबसाइट से ही गिना जाएगा, बट हमें वो चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे जो रेजर पे को देने पड़ते हैं। तो वो एक तरह से आपको ही प्रॉफिट हो जाएगा, हज़ार बारह सौ रुपये का, दो ढाई परसेंट होते हैं शायद से वो। तो यार डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स दे रखे हैं, कुछ भी आपको लेना हो, पीसी बिल्ड लेना हो, प्ले स्टेशन वगैरह बहुत जल्दी स्टॉक में आ जाएगी, तो वो भी आप ऑर्डर कर पाओगे। तो अभी भाई का पीसी फाइनल करते हैं, क्योंकि इसको पैकिंग तो करना नहीं है, भाई गुड़गांव से ही है, ये अपने आप ले जाएंगे। लेकिन आगे जब भी ऑर्डर्स आएंगे ना कोई शिपिंग वाले, तो उसमें हम आपको पैकिंग का भी दिखाएंगे प्रॉपर। बाकी भाई वीडियो को एंड करते करते एक बार चक्षु भाई से भी उनका रिव्यू ले ले कि उनका एक्सपीरियंस यहाँ पे कैसा था। और फर्स्ट गेमिंग पीसी है ना आपका, तो, तो इनका फर्स्ट गेमिंग पीसी है, देखते हैं मतलब सुनते हैं इनके मुँह से ही कितनी एक्साइटमेंट है और कौन सी गेम्स ये जाते ही ट्राई करने वाले हैं।
एक्साइटमेंट तो बहुत ही ज़्यादा है। बाकी घर जाके सबसे पहले तो जी टी ए फाइव ही चलानी है और कॉल ऑफ ड्यूटी भी खेलूँगा।
बिल्कुल।
बाकी एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया रहा है यहाँ पर, और मार्केट से भी पता करा था, मार्केट प्लेसेस से, यहाँ पर रेट अब तक का सबसे बेस्ट रहा है, सबसे कम रहा है और बेस्ट वैल्यू में बेस्ट चीज़ आपको मिलेगी।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, हमारा यूएसपी यही है कि भाई प्राइजेस हम कोशिश करेंगे कि आपको मार्केट से या दूसरी वेबसाइट से कम से कम देने की। बाकी यार ट्राई कर रहे हैं, अभी स्टार्ट करा है, धीरे धीरे बिल्कुल सेटल डाउन हो जाएगी चीज़ें, जैसी स्टॉक आने लग जाएगा। तो चलो भाई सारे लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, भाई के चैनल का भी लिंक है, जाके सपोर्ट करो, देखो कैसा कंटेंट बना रहे हैं। बाकी भाई को भी भेजते हैं, भाई काफ़ी देर से वेट कर रहे थे वीडियो का ही, तो इनका फाइनल करवाते हैं पीसी और फिर शिफ्ट करते हैं अपना फर्स्ट पीसी यहाँ से।